Hello everyone, welcome to RBGood Ideas. CBSE का class 12 और class 10 का रिजल्ट निकल गया। स्टूडेंट्स को उनके Marksheetकी सॉफ्ट कॉपी इंटरनेट से मिल भी गई, लेकिन सारे स्टूडेंट्स को अपने Marksheetऔर certificate की हार्ड कॉपी के लिए काफ़ी वेट करना पड़ेगा। कम से कम एक महीने का वेट उनको करना पड़ सकता है। इस बार CBSE 15 अगस्त के बाद Marksheetऔर certificate की हार्ड कॉपी स्कूलों को भेजेगा। उसके बाद स्कूल्स अपने स्टूडेंट्स को ये Marksheetऔर certificate देंगे। आप सोचते होंगे कि ऐसा क्यों? तो देखिए, ऐसा है कि CBSE इस बार रीचेकिंग के बाद ही Marksheetऔर certificate भेजेगा, क्योंकि रीचेकिंग के बाद कई स्टूडेंट्स के मार्क्स चेंज होते हैं और ऐसा होने पर उन स्टूडेंट्स के Marksheetमें हर हाल में चेंज होगा। ऐसा होने पर CBSE को दो बार Marksheetऔर certificate भेजना पड़ता है। इस दिक्कत से बचने के लिए अब CBSE रीचेकिंग के बाद एक ही बार Marksheetऔर certificate भेजेगा, वो भी 15 अगस्त के बाद। हर साल की तरह इस बार भी रीचेकिंग होगी, क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं हैं वो CBSE में अप्लाई करेंगे। CBSE उन्हें दोबारा मौका देगा और रीचेकिंग करेगा। ऐसे में जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स में बदलाव आएगा तो उन्हें दोबारा Marksheetभी इशू करना ही पड़ेगा। इसीलिए CBSE total scrutiny यानी रीचेकिंग का सारा काम हो जाने के बाद ही Marksheetजारी करेगा। इस बार मार्क्स वेरिफिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन आने के चांस हैं और ऐसे में ज़्यादा परेशानी से बचने के लिए ही वेरिफिकेशन के बाद ही CBSE एक ही बार Marksheetऔर certificate की हार्ड कॉपी भेजेगा। तो इस वीडियो में बस इतना सा ही अपडेट है। फिर कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी तो मैं आप सबको ज़रूर बताऊंगा। तब तक गुड बाय। और हाँ, वीडियो देखने के लिए आपका दिल से thank you.